बहुत समय पूर्व जब गुरुकुल शिक्षा की प्रनाली होती थी तब हर बालक को अपने जीवन के 25 वर्ष गुरुकुल में बिताना पड़ता था उस समय का एक प्रचंड पंडित राधे गुप्त हुआ करते थे जिनका गुरुकुल बहुत प्रसिद्ध था जहां दूर दूर के राधे की शिश्य सिक्षा प्राप्त करने आया करते थे बात उन दिनों की है जब राधे गुप्त की हुमर ढ़लने लगी थी और उसकी पतनी का देहान थो चुका था घर में बिवा योग एक गनिया थी वह उसका बिवा एक योग्या लड़के से करना चाहता था एक दिन उनके मश्टिश्क में एक खयाल आया और उन्होंने इस परिशानी का हल सोचा कि क्यों न वो अपने खुद के शिश्य में से ही किसी योग यवड की तलास करे उनसे बहतर उनकी बेटी के लिए और क्या हो सकता है इस काड़े के लिए उन्होंने बुद्धिमानी की परिक्षा लेने का नेने लिया और सभी शिश्यों को एकत्र किया रादे गुप्त ने सभी से कहा कि एक परिक्षा आयोजित करना चाहते हैं जिसमें सभी की बुद्धिमानी की परिक्षा देना होगा उन्होंने सभी से कहा कि उन्हें अपनी पुत्री के विवा की चिंता ह जिसके लिए उनके पास पाडियापत धन नहीं है इसलिए भी चाहते हैं कि उनके शिश्य विभा में लगने वाली सबी समागवी को पुर किसी तरह से उपाई करें और उन्हें चोरी का रास ताचुनना पड़ें लेकिन उन्हें चोरी करके उन्हें अपने गुरू की इस परिशानी को हल करना था सभी सिश्य यह बात सुटकर बहुत परिशान हो गए कि किस तरह वो अपने गुरू का यह परिशानी दूर कर सकते हैं फिर वो सब उस परिशानी के हले में आगे निकलने लगे और फिर उसके बाद अगले दिन से सभी शिशे काडिया में जुट गए रोजाना कोई ना कोई तरह की वस्तुए चुड़ा कर लाता और राधे गुप्त को दे देता राधा गुप्त उन्हें एक विसे स्थान पर र रहे थे लेकिन इनमें से एक चुपचप गुरुकुल में बैठा हुआ था जिसका नाम रावा नभुई था वह राधा गुप्त का सबसे करीबी और हुनार चात्र था उसे ऐसा बैठा देख राधा गुप्त ने इसका कारण पोचा तब राम स्वामी ने बताया कि अपने चूरी कैसे कर सकते हैं तो फिर आप बताईए गुरु मैं कैसे चूरी कर सकता हूँ जबकि बैठा खुद से खुद के अंतर आत्मा से कोई भी चूरी नहीं कर सकता हूँ यहाँ बात सुनकर गुरु बहुत प्रसन हुए और गुरु ने उसका एक दो और बुद्धी मानी भड़े सवाल पूछें जिन प्रशनों का उत्तर उसमें सही सही और बहुत ही बुद्धी पुरवक दिया बहुत ही सयम के साथ दिया यह देखकर गुरु देव बहुत ही जादा प्रसन हुए और उन्हें समझ में आ गिया कि यही है वो बुद्धिमान वैक्ति जिसकी तला कारे में बताया जिसे जानकर राम स्वामी बहुत ही आश्रय चकित हो गया फिर उसके बाद गुरु ने उसके माता पिता को अपने आश्रम बुलाया उसके बाद बहुत ही प्रक्रिया स्वारूप दोनों का भी भासमतन नहुआ और दोनों बहुत ही खुश-खुश रहने लगे